हलो रेंट्स वेलकम टू नोलेज हब दनिय के फाइदे दनिय का उप्योग विबिन रोगों के इलाज में गले में दर्द वजलन हो तो हर तीन गंटे से दो चम्मच सुका साबुद दनिया चबा चबा कर रस चूशते रहें यह हर प्रकार के गले के दर्द विशेश कर गर्मी से गले में दर्द के लिए लाबदायक है इसमें सुआद के लिए मिस्री साथ में चबा सकते हैं खाना खाने के बाद दस्त होने पर धनिया में काला नमक मिला कर पोजन के पश्चात एक चम्मच लेने से खाने के बाद दस्त जाने की आदत छूट जाएगी केवल धनिये की फेंकी से दस्त बंद जाते हैं मुत्र में जलन यदि तेज प्यास, पेट, सरीर या मुत्र में जलन हो तो पंदरा ग्राम दनिया रात को विगो दे सुबह उसे ठंडाई की तरह पीस कर इसे चान कर मिस्री और दूद मिला कर पिएं इससे जलन वर हर्दे की दड़कन यदि अधिक हो तो ठीक हो जाती है धनिया और आवला रात को विगो कर प्राते मशल कर उस पानी को पीने से भी मुत्र की जलन दूर हो जाती है थाइराइड गरंथी बढ़ जाए क्रिया उच्छ या निम्न हो जाए तो पांच चम्मच सूखा साबुत दनिया एक गिलास पानी में तेज उबाल कर इसे चान कर निट्य सुबह साम पिलाएं गर्मी के रोगों में दनिये के हाइदे रात को मिट्टी के बरतन में दो गिलास पानी में पांच चम्मच सूखा साबुत तनिया बिगो दे प्राता इसमें स्वाद के अनुसार मिश्री मिला कर पीएं गर्मी के रोग ठीक हो जाएंगे ग्रिश में रित्यू में यदि बहुत उपयोगी है इससे पेसाब की जलन और रुकाउट में भी लाब होता है गर्मी के कारण चक्कर और के में लाब होता है ओके फ्रेंट्स थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो